सो, नमस्कार सभी को। So welcome back to this Spring Batch वाली सीरीज़। तो अगर आप लोगों ने पिछली वीडियो देख ली है तो वहाँ पर हम लोगों ने क्या डिस्कस किया है, वहाँ पर हम लोगों ने Spring Batch के बारे में जितना भी थ्योरेटी वाला पार्ट, थ्योरी वाला पार्ट था वो सब डिस्कस कर रखा है, ठीक है, सारा थ्योरेटिकल डिस्कस किया हुआ है। तो उसमें हम लोगों ने देखा था Spring Batch क्या होता है, क्या फीचर्स होते हैं, राइट, क्या एडवांटेजेस वगैरह हो गए, और वहाँ मैंने पूरा डिटेल में समझा रखा है विद एग्जाम्पल, ठीक है। तो जो भी वीडियो देख रहा है ये वाली, अगर उसको नहीं पता है Spring Batch क्या होता है, कुछ भी नहीं पता, उसको स्टार्टिंग से स्क्रैच से सीखना है Spring Batch, तो वो क्या कर सकता है, पिछली वाली वीडियो भी देख सकता है। वहाँ पर मैंने हर चीज़ एग्जाम्पल के साथ समझा रखी है कि क्या फीचर्स होते हैं, वन बाय वन सारे फीचर्स एग्जाम्पल के साथ समझा रखे हैं, राइट, वो भी रियल टाइम एग्जाम्पल के साथ। तो वहाँ पे वो वीडियो देख सकते हैं। और जिनको सिर्फ कोडिंग वाला काम करना है, जिनको सिर्फ, अ, इम्प्लीमेंटेशन से मतलब उनको पता है Spring Batch क्या होता है, जस्ट, अ, वो कोडिंग के लिए इसको देख रहे हैं, तो वो ये वाली वीडियो से शुरू कर सकते हैं, ठीक है। तो आज हम लोग बेसिकली देखने वाले हैं कि कैसे हम लोग Spring Batch, basic Spring Batch को इम्प्लीमेंट करेंगे अपने प्रोजेक्ट में, ठीक हो गया जी। तो इसमें मैं कुछ हाई फाई फीचर्स डिस्कस नहीं करने वाला हूँ। जो बेसिक Spring Batch है, जो हम लोगों ने पिछले, अ, उसमें देखा था ना, अगर मैं आपको यहाँ दिखाऊँ, अ, जो ये पीपीटी हम लोगों ने देखी थी, राइट, तो इस पीपीटी में जो हम लोगों ने डिस्कस किया था ये जॉब, स्टेप्स और आइटम्स, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे आज वाली वीडियो में वही देखने वाले हैं कि, अ, कैसे हम लोग जॉब बनाएँगे, कैसे हम स्टेप्स बनाएँगे, कैसे कॉल होंगे और कैसे आइटम्स बनाएँगे, कैसे इसमें हम लोग काम करेंगे और कैसे जॉब लॉन्चर बना के इन जॉब्स को कॉल करेंगे और देखेंगे भाई डेटाबेस में स्टोर हो रहा है कि नहीं हो रहा, ठीक है। अच्छा, तो आज के एग्जाम्पल का अगर मैं आपको यूज़ केस बताऊँ कि आज हम करने क्या वाले हैं, तो इस मतलब मैंने छोटा सा एग्जांपल ले रखा है जिसमें कि बेसिकली हम लोग क्या करेंगे, हमारा सोर्स क्या होगा, जैसे मैंने Batch Processing में बताया था ना पिछली वीडियो में कि हमारे पास तीन मेजर कंपोनेंट्स होते हैं, राइट, सोर्स, प्रोसेसर और डेस्टिनेशन, राइट। तो हमारा सोर्स क्या होगा आज के दिन, आज के दिन हमारा सोर्स होगा सी एस वी फाइल, ठीक है। सी एस वी फाइल में क्या है, हम लोगों ने एम्प्लॉयज़ का डेटा इकट्ठा कर रखा है, ठीक है, कुछ हज़ार एम्प्लॉयज़ हैं, उनके डेटा स्टोर कर रखा है हम लोगों ने, ठीक है। और हम लोग को क्या प्रोसेस करना है, हमको एम्प्लॉयज़ को प्रोसेस करना है, उनका डेटा प्रोसेस करना है, और उसमें से जिस एम्प्लॉय की सैलरी पचास हज़ार से ज़्यादा होगी, ठीक है, उस ईमेल को हमको डेटाबेस में, सॉरी, उस एम्प्लॉय को हम लोग को क्या करना है, डेटाबेस में स्टोर करना है। बहुत सिंपल है, ज़्यादा कुछ फंडा नहीं है, बहुत सिंपल सी चीज़ है। अगर आप इसको इसी, इसी को स्प्रिंग बूट में बनाओगे तो आप क्या करोगे, ये लॉजिक कहाँ लिखोगे, ये लॉजिक तुम लिखोगे सर्विस लेयर में, राइट, मतलब बिजनेस लेयर, जहाँ बिजनेस लॉजिक लिखते हैं, राइट, तो वहाँ लिखोगे। अब हमको Spring Batch में क्या करना है, हम स्प्रिंग बूट की बात नहीं कर रहे हैं, Spring Batch की बात कर रहे हैं। तो Spring Batch में हम लोग को क्या करना है, यहाँ पर कोई सर्विस लेयर वगैरह नहीं होती है। Spring Batch में हम कॉन्फ़िगर करते हैं क्या, जॉब्स, स्टेप्स, आइटम्स। तो हमको ये सारा काम कहाँ करना है, आइटम के अंदर करना है, ठीक है। मतलब स्टेप लिखना है, स्टेप के अंदर आइटम लिखना है। तो ये स्ट्रक्चर हायरार्की तो मेंटेन करनी पड़ेगी, और जो जितना भी प्रोसेसिंग वाला काम है, रीडिंग वाला काम है और राइटिंग वाला काम है, वो हमको आइटम के अंदर करना है। तो बेसिकली आज हम यही करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं। तो एक इनिशियल स्टार्टिंग से प्रोजेक्ट बना के दिखाता हूँ मैं आपको।
ठीक है। तो मैंने यहाँ पर बेसिकली सब कुछ एंटर करके रखा है, जस्ट मेरे को आपको दिखाना है कि हम लोग डिपेंडेंसीज क्या क्या यूज़ करने वाले हैं आज के प्रोजेक्ट में। सबसे पहला Spring Batch का प्रोजेक्ट है तो we must need to add Spring Batch, ठीक है, ठीक है जी, हम Spring Batch यूज़ कर लिया। अब हमको क्या करना है, डेटाबेस में राइट करवाना है, राइट डेटा। तो हमको क्या है, डेटाबेस की डिपेंडेंसीज चाहिए होंगी, राइट। तो यहाँ पर मैं क्या यूज़ करूँगा, जेपीए यूज़ करने वाला हूँ, तो जेपीए की डिपेंडेंसी हो गई, ठीक है। डेटाबेस कौन सा यूज़ करूँगा मैं, पोस्टग्रेस एसक्यूएल करूँगा। अगर आप माई एसक्यूएल करो तो माई एसक्यूएल की डिपेंडेंसी ड्राइवर डाउनलोड कर लेना, ठीक है। एक लॉन्ग बुक डाल लेते हैं, ठीक है। अच्छा, अब मैं, मैंने आपको जो डायग्राम में दिखाया, राइट, ये जॉब लॉन्चर को हिट करें, मतलब जॉब लॉन्चर किसको हिट करेगा, जॉब को हिट करेगा, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ बेसिकली, मैं अभी कोई शेड्यूलर यूज़ नहीं कर रहा हूँ। मतलब देखो Spring Batch क्या होता है बेसिकली, हम लोग मेजरली शेड्यूलर्स के साथ यूज़ करते हैं, क्योंकि हमको पता है भाई इस टाइम पे हमको अपना बैच रन करना है, ठीक है। क्योंकि मैंने आपको बताया ना बैच में क्या होता है, मैनुअल इंटरफेरेंस इंटरेक्शन कुछ भी नहीं होता, राइट। तो हम लोग क्या करते हैं, सब कुछ ऑटोमेट करके रखते हैं। हमको कब वो ट्रिगर करना है, कब बैच का डेटा ट्रिगर होगा, कब वो प्रोसेस होगा, वो सब ऑटोमेटिक रहता है, राइट। तो वो चीज़ अभी शेड्यूलर यूज़ ना करके ज़्यादा कॉम्प्लेक्स ना बनाकर मैं क्या करूँगा, एक एंड पॉइंट बनाऊँगा जिसको हिट करने से क्या होगा, हमारा बैच प्रोसेस हो जाए, होना स्टार्ट होगा, ठीक है। तो बेसिकली मैं कोई शेड्यूलर नहीं बना रहा, कोई टाइम फिक्स नहीं कर रखा मैंने कि इतने बजे हमारा बैच चलेगा, ठीक है। तो मैंने क्या कर रखा है, एंड पॉइंट बनाया, उसको हिट करूँगा और हमारा काम हम देखेंगे, ठीक है। तो एंड पॉइंट बनाने के लिए हमको क्या चाहिए, हमको चाहिए स्प्रिंग वेब, ठीक है। तो हम लोगों ने ये मेजर हमको डिपेंडेंसीज मेरे को लग रही हैं, तो ये वाली डिपेंडेंसीज हम ऐड कर लेते हैं। अगर बाद में कुछ और ज़रूरत पड़ेगी हम ऐड कर लेंगे, ठीक है। तो मैं क्या कर लेता हूँ, यहाँ से जनरेट कर लेता हूँ प्रोजेक्ट। अब फटाफट से मैं इसको इंपोर्ट करता हूँ, ठीक है, और फिर आपसे मिलते हैं, ठीक है। तो गाइज़ मैंने इसको इंपोर्ट कर लिया अपनी इंटेलिजे में प्रोजेक्ट को, ठीक है। तो हमारे पास क्या है, मेन एप्लीकेशन है, करेक्ट, और कुछ भी नहीं है। अच्छा, और मैं आपको दिखाऊं, मैंने यहाँ पर सी एस वी फाइल भी जो हमको रीड करनी है बेसिकली वो भी ऐड कर ली है। तो हमारा डेटा ये पड़ा हुआ, अगर आप देखोगे तो इसमें कितना डेटा है, थाउजेंड लाइन्स, ठीक है। तो बेसिकली हमको ये डेटा रीड करना है, ठीक है, ये डेटा को प्रोसेस करना है, ठीक है, और इसको राइट करवाना है, ठीक है। अब इस फाइल में बेसिकली क्या क्या आइटम हमने स्टोर कर रखा है, एम्प्लॉय की आईडी स्टोर कर रखी है, ठीक हो गया, एम्प्लॉय का नेम स्टोर किया है, ठीक है, एम्प्लॉय का यूज़र नेम और एम्प्लॉय का जेंडर और एम्प्लॉय की सैलरी, ठीक है, और सैलरी के बेसिस पे हम प्रोसेसिंग करेंगे, ठीक हो गया। तो ये बेसिक हम लोगों ने स्ट्रक्चर बना लिया है, मतलब ये हमारा सी एस वी होगा बेसिकली। अब हम क्या करेंगे, बेसिक स्ट्रक्चर बनाएंगे, ठीक है। अच्छा ठीक है, तो मुझे आ, मैंने आपको बताया था ना कि Spring Batch को इम्प्लीमेंट करने के दो तरीके होते हैं, ठीक है। एक तो एक्सएमएल कॉन्फ़िगरेशन, जितनी भी Spring Batch की कॉन्फ़िगरेशन है उनको एक्सएमएल में लिखो, या तो प्रोग्रामेटिक यूजिंग एनोटेशंस करो, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, प्रोग्रामेटिक अप्रोच यूज़ करने वाले हैं। तो मैं क्या करूँगा, सारी कॉन्फ़िगरेशंस को एक कॉन्फ़िग पैकेज में डालूंगा, जितनी भी Spring Batch कॉन्फ़िगरेशंस हैं, ठीक है। और मैं इसको नाम दे दूंगा Spring Batch कॉन्फ़िग, ठीक हो गया।
ये मैंने कर दिया, ठीक है। अब कॉन्फ़िगरेशन है तो we need to add configuration. अच्छा, अब हम लोग क्या कर रहे हैं, ये हमारी Spring Batch की कॉन्फ़िगरेशन है, राइट, Spring Batch की कॉन्फ़िगरेशन। तो we can use annotation Spring Batch, enable batch processing, sorry, तो we can use enable batch processing, ठीक है। अच्छा, आपको यहाँ पे मैं एक चीज़ बता दूँ कि मैं यूज़ कर रहा हूँ जावा 17 प्लस में स्प्रिंग बूट वर्जन 3, ठीक है, मतलब उससे ऊपर वाला वर्जन यूज़ कर रहा हूँ, स्प्रिंग बूट 3 से ऊपर वाला, ठीक है, मतलब स्प्रिंग 3 से। तो स्प्रिंग 3 के बाद हमको ये एनोटेशन लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है, हमको इसकी ज़रूरत नहीं है, मतलब ये मैंडेटरी नहीं होता, हम इसको नहीं भी लगाएंगे तो भी हमारा काम कर जाएगा Batch Processing। बट ये मैंने इसलिए लगाया है और इसलिए लगाना सही भी है। लेट्स से अभी तो क्या हमारा छोटा सा प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट है, मैं नहीं भी लगाऊंगा चल जाएगा। अब लेट्स से हमारे पास बहुत बड़ा, हमारा बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है और बहुत सारी कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स हैं हमारे पास, ठीक है। तो हम वो कॉन्फ़िगरेशन फाइल में से बैच कॉन्फ़िगरेशन फाइल कौन सी है उसको कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं इस एनोटेशन के थ्रू। तो ये ऐसा कोई रूल नहीं है, ये जस्ट मैं यूज़ करता हूँ, अभी तो नहीं करता, मतलब सिंग-, आपको बताने के लिए, मतलब वैसे, अ, हमको करने की ज़रूरत नहीं है, बट लेट्स से अगर बड़ा प्रोजेक्ट है तो ये यूज़ करना अच्छा है कि हम लोग क्या यूज़ करें, एनोटेशन यूज़ करें फॉर बैच कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स। ठीक हो गया, ठीक हो गया जी। अच्छा, अब मैं क्या कर सकता हूँ, हम जेपीए यूज़ कर रहे हैं, हमको डेटाबेस में डेटा डालना है, तो हमको क्या चाहिए, एक एंटिटी चाहिए, राइट। हमको राइटर भी तो बनाना है ना, मतलब राइटर में क्या करना है, हमको डेटाबेस में डेटा डालना है रीड करके। तो मैं क्या करता हूँ, एंटिटी और रेपोजिटरी फटाफट से बनाता हूँ, हम फिर मिलते हैं, ठीक है। तो मैंने क्या कर दिया, मैंने यहाँ पर एम्प्लॉय, अ, एंटिटी बना दी है, करेक्ट हो गया। एम-, एंटिटी का नाम क्या है, हमारे टेबल का नाम क्या होगा, एम्प्लॉय डेटा, ठीक है। और इसकी फील्ड्स क्या होंगी हमारी, I D, name, user name, gender और सैलरी, ठीक है। और अगर फील्ड, टेबल फील्ड के नाम बात करो तो employee I D, employee name, employee user name, employee gender और एम्प्लॉय सैलरी, ठीक है। तो ये हमारा टेबल हो गया और साथ के साथ जेपीए यूज़ कर रहे हैं तो वी नीड अ रेपोजिटरी। तो जेपीए रेपोजिटरी बनाई जिसमें कि हमारा क्या है, अ, जो प्राइमरी की है वो इंटीजर टाइप का है और हमारा एम्प्लॉय ऑब्जेक्ट हमको स्टोर करना है डेटाबेस में, ठीक हो गया। ये तो बेसिक था। अब हम शुरू करते हैं क्या करना। अच्छा, मैं इससे पहले आपको बताऊं, इम्प्लीमेंटेशन करने से पहले आपको समझा देता हूं कि हम इम्प्लीमेंटेशन करेंगे कैसे, ठीक है, ईजी वे में समझने के लिए। तो देखो, कॉल तो कहाँ से हो रहा था, जॉब लॉन्चर से हो रहा था, फिर जॉब कॉल हो रही थी, फिर स्टेप कॉल हो रही थी, स्टेप से फिर ये सब कॉल हो रहा था, ठीक है। तो ईजी वे में अगर आपको मैं समझाऊं, समझाने के लिए मैं क्या करूँगा, पहले आइटम्स बना लूँगा, ठीक है। पहले आइटम्स बना लेंगे, आइटम्स को फिर कॉल करवाएंगे स्टेप बना के, मतलब आइटम्स बनाएंगे फिर स्टेप बनाएंगे और स्टेप से फिर आइटम्स को कॉल करवाएंगे। सिमिलरली फिर जॉब बनाएंगे, जॉब से फिर स्टेप को कॉल करवाएंगे, फिर लास्ट में जॉब लॉन्चर बनाएंगे, उसके बाद रन करके देखेंगे, ठीक है। जॉब रेपोजिटरी हमको बनाने की ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि ये हैंडल करता है कौन, Spring Batch, ठीक है।
तो हमको इतना ही बनाना है आइटम। तो हम पीछे से शुरू करेंगे, ना कि आगे से, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले रीडर बनाऊँगा, रीडर बनाएंगे, फिर प्रोसेसर बनाएंगे, फिर राइटर बनाएंगे, ठीक है। चलो जी करते हैं। तो मैं फटाफट से रीडर बनाता हूँ। मैं कोड अभी आपके सामने करूँगा तो ये, ये ना कि बहुत टाइम लग जाएगा, बहुत बड़ी वीडियो बन जाएगी, क्योंकि बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करना है, बहुत सारे टॉपिक्स फीचर्स हैं, तो मैं ज़्यादा स्ट्रेच नहीं करना चाहता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, सीधे कोड एक्सप्लेन करूँगा आपको, ठीक है। तो फटाफट से मैं रीडर बनाता हूँ, उसके बाद मिलते हैं, ठीक है। तो मैंने क्या कर दिया, मैंने रीडर यहाँ बना दिया है, ठीक है। इस रीडर में क्या हो रहा है, रीडर कैसे बनाया, देखो मैं बेसिकली मैंने एक बीन बना रखी है और वो है हमारी रीडर, रीडर बीन, ठीक है। मतलब बेसिकली रीडर बना रखा है जिसके अंदर रीडिंग वाला काम होगा, ठीक है। अच्छा, अब हमारा रीडिंग करना क्या है हमको, हमको C S V file read करनी है, राइट। तो मुझे क्या लगेगा, एक फाइल आइटम रीडर लगेगा, करेक्ट हो गया। तो हमारे पास एक इनबिल्ट, अ, क्लास होती है फ्लैट फाइल आइटम रीडर, ठीक है। तो मैंने क्या किया, फ्लैट फाइल आइटम रीडर, अ, का एक ऑब्जेक्ट बनाया है जिसमें हम लोगों ने एम्प्लॉय टाइप का हमको डेटा स्टोर करना है, राइट। मतलब डेटा स्टोर है उसको रीड करना है, ठीक है। तो मैंने क्या करा, उसका एक ऑब्जेक्ट बना लिया, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या किया, वो फाइल हमको पिक कहाँ से करनी है, रीड कहाँ से करनी है, तो वो फाइल का नाम प्लस उसका पाथ यहाँ पर रिसोर्स में सेट कर दिया है, ठीक हो गया। बल्कि मैंने यहाँ कमेंट्स भी पुट कर रखे हैं, आपको जब भी मतलब समझ नहीं आ रहा तो you can refer this comments as well, detailed comment है, आपको सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, हमारा फाइल हम लोग दे रहे हैं उसको, ठीक है। यहाँ पर हम क्या हो रहा है, रीडर का नाम सेट कर रहे हैं। तो मेरा रीडर का नाम क्या है, एम्प्लॉय रीडर, ठीक हो गया। अच्छा जी, अभी हमारा अगला बोल रहा है कि हम क्या सेट कर रहे हैं, सेट लाइंस टू स्किप। मतलब मैं क्या यूज़ कर रहा हूँ, C S V file use कर रहा हूँ, राइट। और सी एस वी फाइल का फॉर्मेट आपको पता है क्या होता है, ऊपर होता है हमारा हेडर और उसके नीचे से फिर डेटा शुरू होता है, राइट। तो हमको हेडर थोड़ा ना एंट्री करवानी है, हेडर को एंट्री तो नहीं करवानी हमको। तो मुझे क्या करना है, पहली लाइन को स्किप करना है। तो मैंने क्या यूज़ किया, set line to skip one कर दिया, मतलब वो सेकंड राइट सेकंड लाइन से अब रीड करना शुरू करेगा, ठीक है। और फिर मेरे को सेट करना है लाइन मैपर। लाइन मैपर क्या करेगा, बेसिकली लाइन मैपर क्या करेगा, हमारे एम्प्लॉय के ऑब्जेक्ट को सी एस वी के डेटा से मैप करवाएगा, ठीक है। मतलब कि सी एस वी का डेटा को जब वो रीड करेगा ना रीडर हमारा, तो रीड करने के बाद उसको कैसे पता चलेगा कि ये कौन सी वैल्यू है, ये कौन सी वैल्यू है, है ना। तो ये हम लोग को मैप करवानी है। तो वो सब हम लोग कैसे करेंगे, मैपर से करेंगे, राइट, लाइन मैपर से। तो देखोगे तो यहाँ पे लाइन मैपर एक मेथड बना रखा है मैंने, उसको कॉल किया है। तो इस लाइन मैपर के अंदर मैंने क्या किया, एक ऑब्जेक्ट बना लिया, ठीक है, एक लाइन टोकनाइजर बना रखा है। बेसिकली इसमें हम लोग क्या करते हैं, सी एस वी फाइल की डिटेल्स एंटर करेंगे, राइट। जैसे कि सी एस वी में हम डेलीमीटर क्या यूज़ कर रहे हैं, कॉमा यूज़ कर रहे हैं, मतलब कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज़ हैं। लेट्स से अगर मैं डेलीमीटर ये यूज़ करता है ना, तो मुझे क्या वहाँ पे डेलीमीटर वो सेट करना पड़ता, ठीक है। तो मैंने क्या कर रखा है, यहाँ पर डेलीमीटर सेट किया है कॉमा। उसके बाद मैंने सेट स्ट्रिक्ट को सेट किया है फॉल्स। अब ये सेट स्ट्रिक्ट क्या है, सेट स्ट्रिक्ट मतलब लेट्स से मेरी ये फील्ड में मान लो जेंडर मिसिंग है, ठीक है, और अगर वो सेट स्ट्रिक्ट ट्रू होता, ठीक है, तो क्या होता, जैसे वो इस लाइन को रीड करता और उसको एक एम्प्टी लाइन, एम्प्टी डेटा मिलता तो वो फट जाता।
तो हम लोगों ने क्या कर दिया, स्ट्रिक्ट को फॉल्स कर दिया, क्योंकि हमको अभी इतना स्ट्रिक्टली चेक नहीं करना है डेटा, राइट। हमारी रिक्वायरमेंट क्या है, Spring Batch समझना, ठीक है, हर लाइन को कैसे प्रोसेस करना है वो समझना नहीं है, ठीक है। तो मैंने क्या कर दिया, उसको फॉल्स सेट कर दिया, ठीक है जी, फॉल्स सेट कर दिया। उसके बाद क्या हुआ, मैं नाम सेट कर रहा हूँ, किसका, हेडर का नाम, कि हम लोग क्या क्या हेडर्स यूज़ कर रहे हैं, मतलब क्या क्या डेटा जो सी एस वी से रीड करेंगे ना, वो क्या क्या डेटा होगा। तो हम लोगों ने क्या कर दिया, हेडर सेट कर दिए भैया, हम लोग रीड करेंगे ID, name, user name, gender, salary, same order में होना चाहिए, ठीक है, ठीक है जी। उसके बाद हम लोग क्या कर रहे हैं, अब ये तो सी एस वी का डेटा था, अब हमको क्या करना है, जो एंटिटी बनाई है, राइट, क्योंकि हमको इसी एम्प्लॉय के ऑब्जेक्ट से तो मैप करवाना है डेटा, ठीक है, तो अब हमको उससे मैप करवाना है इधर। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पर, यहाँ पर मैप करवा रहे हैं, जो हम लोगों ने लिखा है ना field set mapper dot set target type employee dot class. तो जो हमने क्लास पास करवाई है, तो इधर हम लोग क्या कर रहे हैं, सी एस वी डेटा के जो हेडर था, राइट, उसको मैप करवा रहे हैं एम्प्लॉय के ऑब्जेक्ट से, एम्प्लॉय क्लास से बेसिकली, ठीक है। वहाँ हमने मैप कराया, ठीक है, और लाइन टोकनाइजर को सेट कर दिया, फील्ड मैप सेटर को सेट कर दिया। लाइन टोकनाइजर क्या था हमारा, सी एस वी का डेटा, ये चीज़, ठीक है, और मैपर जो हमारी सी एस वी के डेटा और एम्प्लॉय के ऑब्जेक्ट को मैप कराएगी, तो वो दोनों सेट कर दिया और रिटर्न कर दिया, और फिर उसको यहाँ पर सेट कर दिया और उस आइटम को रीड कर दिया, मतलब रिटर्न कर दिया आइटम रीडर के ऑब्जेक्ट को। तो क्या होगा, ये जो हमारा रीडर बन गया, ये क्या करेगा, अब हमारा पूरी सी एस वी के डेटा को रीड करेगा और उसको मैप करा देगा एम्प्लॉय ऑब्जेक्ट के डेटा के साथ, मतलब एम्प्लॉय ऑब्जेक्ट के वेरिएबल्स के साथ। ठीक हो गया, इतना समझ में आ गया, रीडर हमारा इतना कंप्लीट है, ठीक है। अब हमारा रीडिंग हो गया है, ठीक है। अब हम, हमको क्या करना है, अब हमको प्रोसेस करना है वो डेटा। हमने रीड तो कर लिया, अब हमको प्रोसेस करना है वो डेटा। प्रोसेस क्या कैसे, कैसे करेंगे, प्रोसेस हम करेंगे आइटम प्रोसेसर को इम्प्लीमेंट करा के। बेसिकली हमको क्या करना है, एक एम्प्लॉय प्रोसेसर बनाना है, ठीक है, जो कि इम्प्लीमेंट करेगा आइटम प्रोसेसर को। आइटम प्रोसेसर को इम्प्लीमेंट करेगा मतलब वो हमारा आइटम प्रोसेसर है, राइट। ये हमारा एग्जाम्पल था, हमने आइटम रीडर बना दिया, आइटम प्रोसेसर बनाना है, ठीक है। तो मैं फटाफट से आइटम प्रोसेसर बनाता हूँ, फिर आपको एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। देखो अब मैं, अगर आप यहाँ देखोगे तो मैंने क्या कर दिया, एम्प्लॉय प्रोसेसर बनाया है जो कि इम्प्लीमेंट कर रहा है आइटम प्रोसेसर को, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग क्या पास कर रहे हैं, ये इनपुट टाइप है कि इनपुट किस टाइप का आएगा हमको प्रोसेसर को और आउटपुट किस टाइप का जाएगा, ठीक है। अगर आप रीडर देखोगे तो रीडर में कोई इनपुट, इनपुट नहीं था, ठीक है। उसमें क्या था, हम लोगों ने फाइल को रीड करवाई थी, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर अभी आप पूछोगे, आपको एक सबसे बड़ा डाउट आ रहा होगा, यार तूने प्रोसेसर को तो अलग क्लास में बना दिया एम्प्लॉय प्रोसेसर करके, तूने रीडर को अलग क्लास में क्यों नहीं बनाया है, ये क्यों किया तूने ऐसा, तूने रीडर को कॉन्फ़िग के अंदर ही क्यों बीन बना के लिख दिया, ये चीज़ मेरे को समझ नहीं आई। क्या हम लोग रीडर को ऐसे नहीं बना सकते हैं अलग क्लास में?
बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं। देखो अगर मैं आपको बना के दिखाऊं तो हम लोग ऐसे बना सकते हैं, एम्प्लॉय रीडर, ठीक है। मैंने एम्प्लॉय रीडर बनाया, उसको मैं इम्प्लीमेंट्स कर दूंगा किससे, आइटम रीडर से। तो हमारे पास क्या पैकेज है, एक आइटम रीडर इंटरफेस है एक, ठीक है। और उसको मैं बोल दूंगा कि आइटम रीडर क्या करेगा, एम्प्लॉय टाइप का डेटा को रीड करेगा। तो इसके अंदर हमारे पास एक मेथड होता है रीड मेथड, ठीक है। अगर आप इस रीड मेथड को देखोगे, राइट, तो ये क्या कर रहा है, ये कुछ भी इनपुट नहीं कर रहा है। ये क्या करेगा, रीड करके उसको पास कराएगा, उसको उस, किस टाइप के डेटा को रिटर्न कराएगा, एम्प्लॉय टाइप के डेटा को रिटर्न कराएगा। क्यों रिटर्न करा रहा है, क्योंकि ये डेटा, ये डेटा प्रोसेसर को चाहिए, ठीक है। तो जब प्रोसेसर को चाहिए तो क्या होगा, ये जो डेटा हमने वहाँ से पास कराया था वो डेटा इनपुट में यहाँ आएगा, और जो ये डेटा प्रोसेस वाला मेथड प्रोसेस करेगा, राइट, तो ये क्या रिटर्न करेगा, ये एक और एम्प्लॉय रिटर्न करेगा, क्योंकि एम्प्लॉय को प्रोसेस करके एम्प्लॉय तो रिटर्न करेगा ना। तो इसने एम्प्लॉय को रिटर्न किया तो आउटपुट क्या आएगा, एम्प्लॉय आएगा, ठीक है, समझ रहे हो। ये इनपुट हो गया, ये आउटपुट हो गया। अच्छा, तो हम कहाँ थे, हम थे कि तुमने भैया रीडर को क्यों नहीं बनाया अलग से, तुमने रीडर को कॉन्फ़िग में ही क्यों बना दिया, ये तो गलत बात है, है ना, ऐसा नहीं कर सकते हैं। दोनों चीज़ कर सकते हैं, ठीक है, करेक्ट दोनों तरीका है। तुम क्या कर सकते हो, प्रोसेसर को इधर भी बना सकते हो, ठीक है, तुम रीडर को इधर भी बना सकते हो, तुम राइटर को इधर कॉन्फ़िगरेशन में बना सकते हो, ठीक है, और तुम तीनों को अलग-अलग भी बना सकते हो, ठीक है। अब तुम पूछ रहे हो कि फिर तूने रीडर को अलग से क्यों नहीं बनाया, तूने तो सिर्फ प्रोसेसर को अलग से बनाया, रीडर को ऐसे क्यों बनाया। उसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल मैं अगर मतलब रीज़न आपको बताऊं तो वो क्या है, वो रीज़न ये है कि सी अगर आप ये प्रोसेसर देखोगे ना तो ये क्या कर रहा है, आइटम प्रोसेसर क्या कर रहा है, ये डेटा को वन बाय वन प्रोसेस करता है। मतलब हम भेजते तो बैच में है, राइट, बट जब इंटरनली वो रन होता है, राइट, तो क्या हो रहा है, one by one data process होता है, करेक्ट हो गया। डेटा क्या हो रहा है, वन बाय वन प्रोसेस हो रहा है। ये एम्प्लॉय का ऑब्जेक्ट एक बार में एक ही तो लेगा, ये लिस्ट ऑफ एम्प्लॉय तो है नहीं, करेक्ट। ये क्या है, सिंगल एम्प्लॉय का ऑब्जेक्ट है, तो एक एक एम्प्लॉय को पकड़ के उसकी सैलरी मैच कराएगा, और अगर बड़ी सैलरी है तो एम्प्लॉय को ही रिटर्न कर देगा, अदरवाइज रिटर्न कर देगा नल, ठीक है। तो बेसिकली क्या हो रहा है, ये एक एक एम्प्लॉय को प्रोसेस कर रहा है। बट हमारा रीडर में क्या काम था, रीडर में हमारा एक एक एम्प्लॉय तो था नहीं, रीडर में हमारी पूरी सीएसवी को रीड कर रहे थे हम लोग। तो उसके लिए हम लोगों ने क्या यूज़ किया था, flat file item reader use किया था। तो फाइल आइटम रीडर क्या करता है, वो वन बाय वन रीड नहीं करता, वो क्या करेगा, पूरी फाइल को एक साथ रीड कर देगा, ठीक है। तो पूरी फाइल को एक साथ रीड करने के लिए मुझे क्या करना पड़ा, मुझे इसको अलग से यहाँ पर लिखना पड़ा कॉन्फ़िग में। मैंने ट्राई किया अलग से बनाने का, रीडर में बनाने का भी मैंने ट्राई किया था, बट वो क्या कर रहा है, वो ले नहीं रहा है उसको, ठीक है। क्यों, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, वन बाई वन हमको एम्प्लॉय रिटर्न करने हैं, बट हम वन बाई वन तो कर नहीं रहे हैं। लेट्स से अगर आपको डीबी से कुछ रीड करना होता, डीबी से एम्प्लॉय की वैल्यू रीड करनी होती, then you can use, then you can write this separate employee reader, ठीक है। तुम ऐसे सेपरेट आइटम रीडर बना सकते थे, बट अब मुझे सी एस वी फाइल को रीड करना था, तो मेरे को क्या करना पड़ा, मुझे कॉन्फ़िग के अंदर ही उस बीन को बनाना पड़ा, ठीक है। तो यही रीज़न था कि मैंने क्या किया, बीन बनाई रीडर की, मतलब, अ, कॉन्फ़िग क्लास में रखा रीडर को और प्रोसेसर को बनाया मैंने अलग से, ठीक है। तो अब हमने प्रोसेसर को बना लिया, अब उसकी बीन यहाँ बना लेते हैं, मतलब उसका ऑब्जेक्ट बना लेंगे यहाँ पे।
पब्लिक एम्प्लॉय प्रोसेसर, ठीक है, ये बनाया हमने प्रोसेसर, ठीक है, और यहाँ पर हम रिटर्न करा देंगे क्या, रिटर्न न्यू एम्प्लॉय प्रोसेसर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, हमको अब वन बाय वन एम्प्लॉय के डेटा को देगा, ठीक है। हमने रीडर बना लिया, हमने प्रोसेसर बना लिया। तीसरा स्टेप क्या होता है, आइटम राइटर बनाने का, ठीक है। तो हमको क्या बनाना है, आइटम राइटर बनाना है कि डेटा को हमने रीड तो कर लिया सीएसवी से, प्रोसेस भी कर लिया, छान भी ली, फिल्टर भी कर लिया डेटा, अब हमको उसको डीबी में स्टोर कराना है, राइट। तो हमको क्या बनाना है, राइटर बनाना है। तो मैं फटाफट से राइटर बनाता हूँ, उसके बाद फिर देखते हैं कि कोड में क्या चेंजेस हैं। तो अब देखोगे आप यहाँ पे अगर, तो मैंने क्या कर दिया, एम्प्लॉय राइटर भी बना दिया, ठीक है। एम्प्लॉय राइटर बेसिकली क्या इंप्लीमेंट करेगा, आइटम राइटर को इंप्लीमेंट करेगा। अच्छा, तो जो यहाँ पर एम्प्लॉय लिखा है मैंने वो क्या है, वो आइटम राइटर के लिए इनपुट है, ठीक है। अगर आप वहाँ देखोगे रीडर में तो वो एम्प्लॉय क्या था, आउटपुट था रीड का, ठीक है। प्रोसेसर में इनपुट आउटपुट दोनों था, और राइटर में क्या होगा, सिर्फ इनपुट होगा, करेक्ट हो गया। मतलब जो प्रोसेसर से डेटा आएगा, जो प्रोसेसर का आउटपुट था वो राइटर का इनपुट बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम बेसिकली क्या कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे, डेटाबेस में डेटा स्टोर करा रहे हैं, दैट्स इट। हमने क्या किया, इसका बीन को इंजेक्ट करा, रिपोजिटरी बीन को इंजेक्ट किया और डेटा को सेव कर दिया। अच्छा, अब आप पूछ रहे होगे यार, आप सोच रहे होगे यार तूने तो एम्प्लॉय राइटर भी अलग से बना दिया और तू बोल रहा था कि देखो एम्प्लॉय वन बाई वन आएगा, तो तू यहाँ पर ये चंक फंक क्या लिख रहा है, ठीक है। तो देखो best practice Spring Spring Batch जब भी आप यूज़ करते हो तो बेस्ट प्रैक्टिस क्या होती है कि हम चंक्स में डेटा को प्रोसेस करें। क्यों? ताकि चंक्स में हम लोग पैरेलल प्रोसेसिंग प्रोसेसिंग को अचीव कर सकें, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग स्टेप्स में क्या करेंगे, चंक्स बनाएंगे, चंक्स, ठीक है। तो वो चंक्स क्या होंगे, उतने चंक को एक बारी में प्रोसेस करके लाएगा। वो थाउजेंड, कहने को तो हमारे सी एस वी में थाउजेंड डेटा है, राइट, बट वो क्या करेंगे हम लोग, उसको चंक्स में डिवाइड करेंगे। लेट्स से मैं एग्जांपल के लिए क्या करूँगा, दस का चंक्स बना लूँगा, तो ये क्या करेगा, दस डेटा को एक साथ लेके आएगा, ठीक है। दस डेटा को एक साथ लेके आएगा और इंटरनली क्या होगा, वन बाय वन ही होगा प्रोसेस। बट जब वो राइटर के पास जाएगा, राइट, तो वो पूरा चंक एक साथ जाएगा और वो पूरे चंक को हम लोग क्या कर रहे हैं, डेटाबेस में स्टोर कर रहे हैं, सिंपल, ठीक है। और हाँ, अच्छा, और सबसे एक और चीज़ बताना भूल गया मैं आपको कि आइडियली क्या करना होता है। देखो रीडर तो मैंने यहाँ बना रखा था, प्रोसेसर और राइटर अलग बना रखा है मैंने। तो आइडियली अगर आपसे हो सकता है तो आप रीडर, प्रोसेसर और राइटर अलग बनाइए, ठीक है, वो मेंटेनेंस में ईजी रहता है थोड़ा सा। अगर आप सब कुछ कॉन्फ़िग में डाल दोगे तो भसड़ मच जाएगी। मैंने रीडर कॉन्फ़िग में इसलिए डाला था क्योंकि मेरे को सी एस वी फाइल से रीड करना था डेटा, ठीक है। अगर पॉसिबल होता तो बाहर भी बना सकते थे, बट सी एस वी फाइल से रीड करने में बाहर से काम नहीं बन रहा, इसीलिए बीन के अंदर डालना पड़ा, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पे प्रोसेसर बन गया, तो यहाँ पर अब राइटर की बीन भी बना लेते हैं फटाफट से, ठीक है।
एम्प्लॉय राइटर राइटर ठीक हो गया, रिटर्न करेंगे हम लोग क्या, न्यू एम्प्लॉय राइटर को। ठीक हो गया जी, ठीक हो गया। तो हमने क्या बना लिया अभी तक, हमने बना लिया है आइटम रीडर, आइटम प्रोसेसर और आइटम राइटर। ठीक है, ये हमारा डन हो गया। हमको क्या बनाना है, हमको बनाना है स्टेप्स। ठीक है, हम क्या बनाएंगे, स्टेप बनाएंगे। तो मैं फटाफट से स्टेप बनाता हूँ, फिर हम देखते हैं कि क्या किया हम लोगों ने स्टेप में। ठीक है गाइस, तो मैंने स्टेप बना लिया है। ठीक है, स्टेप में हम लोगों ने क्या किया है, कॉन्फ़िग फाइल के अंदर ही बना रखा है। बेसिकली एक बीन बनाई है, ठीक है, जो कि क्या है, जो कि रिटर्न करेगी हमारा स्टेप। ठीक है, और ये मेथड है, हम लोग कॉल कर रहे हैं, वो करेंगे, मतलब बीन बना रहे हैं इस मेथड का। ठीक है, तो बेसिकली क्या होगा, इसके अंदर हम पास करेंगे जॉब रेपोजिटरी और ट्रांजैक्शन मैनेजर को। अभी क्या चीज़ है समझते हैं। पहले हम देखते हैं कि हम लोग कॉल कैसे कर रहे हैं स्टेप से आइटम रीडर, राइटर और प्रोसेसर को। तो मैंने क्या किया, बेसिकली स्टेप बिल्डर बनाया, स्टेप का नाम दिया है, ठीक है, और जॉब रेपोजिटरी पास कराई है। ठीक है, ये जॉब रेपोजिटरी क्या है, जो आप जॉब रेपोजिटरी देख रहे हो ना, ये वही चीज़ है क्या जो यहाँ पर दिख रही है, करेक्ट करेक्ट। क्योंकि देखो जब भी हम स्टेप रन करते हैं, राइट, स्टेप रन होने का भी डेटा बैच वाले टेबल में स्टोर होता है कि स्टेप का नाम क्या है, स्टेप किस टाइम पे रन हुआ, स्टेप सक्सेसफुली रन हुआ कि नहीं हुआ, है ना, उसका स्टेटस। तो ये सारी चीज़ें हमको कहाँ स्टोर करनी होती है, जॉब रेपोजिटरी में स्टोर करनी होती हैं। तो इसकी वजह से हमको यहाँ पर जॉब रेपोजिटरी मैंडेटरी होता है और डेटाबेस से काम करना है तो यहाँ पर हमको ट्रांजैक्शन मैनेजर भी पास कराना पड़ेगा। ठीक है, अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, वैल्यू सिर्फ पास करा रहे हैं। आगे मैं आपको दिखाऊंगा इसको कस्टमाइज करके। अब देखो जॉब रेपोजिटरी तो हम पास करा रहे हैं, राइट। अब इसको पता कैसे चलेगा कि मेरा डेटाबेस यूज़ करना है, है ना, तो डेटाबेस की कॉन्फ़िगरेशन भी देनी पड़ेगी, तो हम बाद में देंगे। फिलहाल हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे पास करा रहे हैं और इन दोनों को यूज़ कर रहे हैं। तो मैंने क्या किया, स्टेप का नाम डिफाइन किया, जॉब रेपोजिटरी बनाई, और इधर देखोगे आप तो यहाँ पर मैंने कुछ एम्प्लॉय एम्प्लॉय लिखा है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि इस स्टेप के लिए इनपुट रहेगा एम्प्लॉय, ठीक है, और आउटपुट रहेगा एम्प्लॉय। मतलब ये जो इनपुट गया रीडर को वो एम्प्लॉय रहेगा, फिर एम्प्लॉय जो रिटर्न करेगा वो क्या रहेगा, सॉरी जो इनपुट रहेगा हमारे किसके लिए, इन तीनों के लिए, रीडर, प्रोसेसर और राइटर के लिए, राइट। वो रहेगा एम्प्लॉय टाइप का ऑब्जेक्ट, और जो आउटपुट निकल के आएगा वो रहेगा किसका, एम्प्लॉय टाइप का ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो इसलिए हम लोगों ने यहाँ पे इनपुट लिया एम्प्लॉय, आउटपुट लिया एम्प्लॉय, ठीक है, और उसको डिवाइड करा है हमने चंक्स में। ठीक है, चंक्स में किसने दस का चंक बना रखा है हम लोगों ने, और उसको ट्रांजैक्शन मैनेजर पास कर रखा है। करेक्ट हो गया, मतलब कि दस दस का चंक को भैया डीबी में तुम ट्रांजैक्ट करना।
ठीक हो गया। और यहाँ पर नॉर्मल अपना रीडर, प्रोसेसर और राइटर को मैंने कॉल करा लिया। यहाँ तीनों की बीन बनाई थी ना मैंने, रीडर वाली बीन बनाई थी, प्रोसेसर वाली बीन बनाई थी, राइटर वाली बीन बनाई थी, तीनों को कॉल कर लिए, ठीक है, और बिल्ड करके उसको वापस भेज दिया, ठीक है। ठीक है जी, हम लोगों ने क्या कर दिया, हम लोगों ने स्टेप्स भी बना दिए, ठीक है। अब हम क्या बनाएंगे, हम बनाएंगे जॉब। तो फटाफट से मैं जॉब बनाता हूँ, उसके बाद समझते हैं, ठीक है। तो गाइज मैंने जॉब बना दी है। जॉब में क्या कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, मैं आपको समझाता हूँ अभी। तो मैंने जॉब बनाई है, जैसे स्टेप बनाई थी, स्टेप क्या रिटर्न कर रहा था, स्टेप रिटर्न कर रहा था, राइट। जॉब क्या रिटर्न करेगा, जॉब रिटर्न करेगा। तो इसमें हम लोगों ने बीन बनाई है, सेम चीज़ जॉब का भी हमको क्या है, बैच जो डेटा है जॉब का भी जितना भी स्टेट है उसका, जॉब का स्टेट कि वो जॉब सक्सेसफुली चली कि नहीं चली, कब ट्रिगर हुई कब नहीं हुई, राइट। तो वो सारा डेटा हमको कहाँ करना है, बैच वाले टेबल्स में स्टोर करना है। बैच वाले टेबल्स कौन मैनेज करता है, जॉब रेपोजिटरी। जॉब रेपोजिटरी कौन मैनेज करता है, Spring Batch, ठीक है। तो यहाँ पर हम देंगे जॉब रेपोजिटरी का ऑब्जेक्ट, और हमको टेबल में छेड़खानी करनी है, टेबल में डेटा स्टोर करना है, तो हमको ट्रांजैक्शन मैनेजर देना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि हमारा क्या यूज़ कर रहे हैं हम लोग, जॉब रेपोजिटरी में डेटा राइट करने के लिए यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, अब यहाँ देखते हैं, हम लोगों ने क्या किया, जॉब का नाम डिफाइन किया, ठीक है, ये जॉब का नाम यहाँ डिफाइन करना है और पास करना है जॉब रेपोजिटरी, जैसा ऊपर स्टेप के लिए कर रहे थे सिमिलर है, ठीक है। अब आप यहाँ देख रहे होंगे मैंने प्रिवेंट रीस्टार्ट भी कॉल किया, ये क्यों किया है? तो बेसिकली प्रिवेंट रीस्टार्ट क्या है, it is a flag to prevent restart of execution of this job. देखो Spring Batch में मैंने आपको बताया था कि रिट्राई कैपेबिलिटीज होती हैं। लेट्स से मेरी जॉब फट जाती है, ठीक है, तो it will retry, retry to process that job again, ठीक है। तो उस चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए, फिलहाल हम लोग डेमो कर रहे हैं, तो उस चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए मैंने क्या कॉल किया है, प्रिवेंट रीस्टार्ट कॉल किया है, ठीक है, ठीक है जी। और उसके बाद क्या है, हम लोगों ने स्टार्ट मेथड कॉल कर रखा है, मतलब क्या है, इस जॉब में स्टार्ट कहाँ से होगा, स्टेप वन से होगा। हम लोगों ने क्या किया, स्टार्ट के अंदर स्टेप वन कॉल कर रखा है, देख रहे हो, जॉब के अंदर स्टेप वन कॉल हुआ है, स्टेप वन के अंदर रीडर राइटर प्रोसेसर कॉल हुए हैं, राइट, जो डिस्कस किया था वही चीज़ हो रही है, राइट। तो मैंने क्या किया है, जॉब के अंदर स्टेप कॉल कर रखा है, ठीक है, और सेम जॉब रेपोजिटरी और ट्रांजैक्शन मैनेजर पास करा दिया, ठीक है। अब लेट्स से, अभी तो मेरे पास सिर्फ एक ही स्टेप है, लेट्स से मेरे पास दूसरा स्टेप भी होता, मुझे स्टेप वन के बाद दूसरा स्टेप चलाना था, तो एक्सएमएल में क्या कर रहे थे हम लोग, नेक्स्ट वाला एट्रीब्यूट यूज़ कर रहे थे, राइट। तो इधर क्या हमारे पास नेक्स्ट वाला मेथड है, तो हम नेक्स्ट में यूज़ करके नेक्स्ट कॉल करके नेक्स्ट वाला स्टेप पास करा देंगे। लेट्स से मेरे पास स्टेप टू होगा तो मैं स्टेप टू को कॉल करूँगा, करेक्ट। ऐसे करते करते अभी फिलहाल नेक्स्ट नहीं है हमारे पास कुछ भी, तो एक ही स्टेप को कॉल करा के टर्मिनेट करना है, तो मैंने कर दिया, ठीक है। तो ये बन गई हमारी जॉब, ये बन गया हमारा स्टेप और ये बन गया हमारा आइटम रीडर राइटर प्रोसेसर, सब कुछ रेडी है। अच्छा अब क्या बच गया, अब हमारा बचा है कि हमने तो उसको ये जो जॉब रेपोजिटरी और ट्रांजैक्शन मैनेजर मैनेजर है राइट इसको भी तो प्रोवाइड कराना है हमको। तो मैं फटाफट से जॉब रेपोजिटरी और ट्रांजैक्शन मैनेजर बनाता हूँ और फिर आपको समझाता हूँ कि मैं क्या कर रहा हूँ। ठीक है गाइस तो मैंने क्या बना दिया? मैंने ट्रांजैक्शन मैनेजर बना दिया है, ठीक है? मैंने जॉब रेपोजिटरी बना दी है, ठीक है? दोनों की कस्टमाइज बीन बनाई है। ट्रांजैक्शन मैनेजर देखो इसमें बेसिकली क्या होता है, हम लोग जेपीए यूज़ कर रहे हैं राइट डेटाबेस में रीड राइट करने के लिए। तो we can pass JPA transaction manager as well ठीक है? बट मैंने पास करा रखा है रिसोर्स आप ये भी पास करा सकते हो, आप रिसोर्स लेस वाला भी पास करा सकते हो। ये बेसिकली बाई डिफ़ॉल्ट काइंड का कह सकते हो आप, ठीक है? ये जेपीए वाली भी क्वेरीज हैंडल कर लेगा, सब कुछ हैंडल कर लेगा। तो by default resourceless transaction manager मैंने यूज़ किया है, आप ये भी यूज़ कर सकते हो, आप जेपीए वाला भी यूज़ कर सकते हो। इट्स अपॉन टू यू ठीक है? अच्छा ये हो गया ट्रांजेक्शन मैनेजर का बीन ठीक है? और अब क्या होगा हमारा जॉब रेपोजिटरी का, जहाँ पे मैंने आपको बताया ना कि वो जो टेबल बनाएगा Spring Batch बैच के स्टेटस नोट करने के लिए, वो सारी टेबल्स कहाँ बनाएगा? तो हमको वो टेबल का मतलब वो डेटाबेस का पूरा डिटेल यहाँ देना पड़ेगा। तो वहाँ पे हम लोगों ने जॉब रिपोजिटरी को कस्टमाइज़ कर रखा है और यहाँ पे अपने से रिलेटेड डेटा हम देंगे, अपने डेटाबेस से रिलेटेड डेटा, ठीक है? तो मैं क्या कर रहा हूँ इस मेथड के अंदर, बेसिकली एक जॉब रेपोजिटरी की फैक्ट्री बीन बना रहा हूँ, ठीक है? और उसके बाद क्या कर रहा हूँ मैं, डेटा सोर्स को सेट कर रहा हूँ। ये डेटा सोर्स में क्या होगा, हमारा डेटाबेस की डिटेल्स होंगी। तो मैंने इसके लिए मेथड कॉल किया है पोस्टग्रेस डेटा सोर्स, ठीक है? और यहाँ पर बेसिकली मैंने driver, user, user name, URL, password, ये सब सेट करके मैंने उसको रिटर्न कर दिया, ठीक है? और यहाँ पे ट्रांजैक्शन मैनेजर सेट कर देंगे, ठीक है, जो कि हेल्प करेगा क्या, ट्रांजैक्शन करने में। और यहाँ पर हम लोग आफ्टर प्रॉपर्टीज सेट कर कॉल कॉल करके इसको सेट कर देंगे क्या, गेट ऑब्जेक्ट को। अच्छा, ये आफ्टर प्रॉपर्टीज सेट क्यों करते हैं पता है आपको? ये आपने कहीं और सुन रखा है आफ्टर प्रॉपर्टीज सेट? ये हम लोग जब बीन लाइफ साइकिल देखोगे ना, बीन लाइफ साइकिल, तो आपको याद होगा वहाँ पे हम लोग क्या यूज़ करते हैं, दो एनोटेशन यूज़ कर सकते करते हैं, राइट। एक हम लोग यूज़ करते हैं प्री डिस्ट्रॉय और एक हम यूज़ करते हैं पोस्ट इनिट, है ना, दो एनोटेशन यूज़ करते हैं, राइट। तो जो ये आफ्टर प्रॉपर्टी सेट है, राइट, तो ये कि, ये किसका आ, वो है, अल्टरनेटिव है, ये उसका अल्टरनेटिव है किसका, पोस्ट इनिट वाले उसका एनोटेशन का अल्टरनेटिव है। मतलब बेसिकली क्या है मैं आपको बताऊं, जैसे ही बीन लोड होता है कंटेनर पे, आईओसी कंटेनर में, तो वो क्या करेगा, सबसे पहले ये सारी जो डिटेल्स है, ये सारी कॉन्फ़िगरेशन है, इनको कॉन्फ़िगर कर लेगा, इनको लोड कर लेगा। तो हम आफ्टर प्रॉपर्टी सेट मेथड को कॉल करके यही बताना चाह रहे हैं कि जैसे ही ये बीन लोड हो, ये सारे के सारे प्रॉपर्टीज़ और कॉन्फ़िगरेशन ऑटोमेटिकली लोड हो जाएँ, ठीक है। ठीक है जी, तो ये काम मैंने करा, ठीक है। और मैंने क्या कर दिया, जॉब रेपोजिटरी बना दी कस्टम और ट्रांजैक्शन मैनेजर बना दिया कस्टम, और मैंने क्या करा, इन्हीं बीन्स को यूज़ किया है यहाँ पर, करेक्ट हो गया, सब कुछ परफेक्ट है। हम लोगों ने क्या कर दिया, हमने जॉब बना दी, स्टेप बना दिया, आइटम रीडर बना दिया, राइटर बना दिया, प्रोसेसर बना दिया। अब क्या बचा हमारे पास, जॉब रेपोजिटरी भी हमारी कस्टमाइज हो गई है। अब क्या बचा हमारे पास, जॉब लॉन्चर बना बचा, ठीक है। तो लॉन्चर के लिए मैंने आपको बताया था मैं एंड पॉइंट बना के हिट करूंगा, राइट। तो फटाफट से मैं जॉब लॉन्चर बनाता हूँ, उसके बाद मिलते हैं, देखते हैं कि क्या बनाया मैंने। तो मैंने क्या बना दिया, यहाँ पर एक छोटा सा कंट्रोलर बना रखा है, ठीक है। एंड पॉइंट मैंने बनाया है स्लैश जॉब स्लैश एम्प्लॉय, ठीक है, पोस्ट मैपिंग है, ठीक है। इसके अंदर मैं जैसे ही एपीआई हिट करूँगा क्या होगा, मैंने यहाँ पर क्या कर रखा है, जॉब लॉन्चर को इंजेक्ट करवा रखा है, ठीक है, और जॉब को इंजेक्ट करवा लिया है, ठीक है। और मैं बेसिकली क्या कर रहा हूँ यहाँ पर, जॉब लॉन्चर डॉट रन करके जॉब को पास करवा रहा हूँ, ठीक है। बेसिकली जो हमारी बीन बनी हुई थी जॉब वाली वो कॉल होगी, और क्या कॉल होगा हमारा, जॉब पैरामीटर्स हम साथ में भेज रहे हैं। ना मैंने आपसे बात करी थी ना पीपीटी में कि जॉब पैरामीटर्स भी हम भेज सकते हैं, तो ये वही जॉब पैरामीटर है। तो हम लोगों ने क्या किया, जॉब पैरामीटर्स बनाया, ठीक है, न्यू जॉब पैरामीटर बिल्डर, और बेसिकली इसमें टाइम स्टैम्प हमने बोला भैया जैसे ही तू उस जॉब को रन करेगा तुझे क्या करना है, तुझे ये टाइम स्टैम्प ट्रिगर करना है, ठीक है। बेसिकली ये मेथड कॉल करना है, ठीक है। और जैसे ही वो जॉब रन होगी ये मेथड कॉल होगा, तो हम लोगों ने उसको क्या जॉब पैरामीटर्स में पास करा दिए, ठीक है, और मेथड कॉल कर दिया है रन मेथड को, ठीक है। अब ये रन मेथड क्या करेगा, ये रन मेथड कॉल करेगा हमारा ये जॉब, करेक्ट हो गया। ये जॉब क्या कॉल करेगा, ये स्टेप, ये स्टेप क्या कॉल करेगा, ये रीडर राइटर प्रोसेसर, करेक्ट हो गया। तो वी आर डन, ठीक है। हम लोग इसको फटाफट से रन करके देख लेते हैं। अच्छा, उससे पहले मैं आपको बस प्रॉपर्टीज़ फाइल दिखा दूं। Spring Batch में हम लोगों को क्या करना होता है, एक प्रॉपर्टी ऐड करनी होती है। ये तो हमारी डेटाबेस रिलेटेड प्रॉपर्टीज़ है, वो हमने ऐड कर दी है, ठीक है। और एक हम लोग को क्या ऐड करनी होती है, दो प्रॉपर्टीज़ ऐड करनी होती हैं, ठीक है। पहली प्रॉपर्टी जो है Spring Batch J D B C initialize schema always. इसका मतलब क्या है, ये जो जॉब रेपोजिटरी वाली टेबल्स बनेंगी, ये जो आपने पीपीटी में देखा था ना जॉब रेपोजिटरी की टेबल्स जो Spring Batch बनाता है, तो ये प्रॉपर्टी उसी के लिए है। अगर मैं इसको सेट नहीं करूँगा तो टेबल्स क्रिएट नहीं होंगी, ठीक है, और एरर देगा, ठीक है। और ये तो बेसिकली क्या है, disable job run at startup, मतलब जब मेन मेथड रन करेंगे तब हम लोग को जॉब रन नहीं करनी है, हम लोग को कब रन करनी है, जब हम एंड पॉइंट हिट करें। तो ये प्रॉपर्टी उसके लिए ऐड कर रखी है, ठीक है। तो भैया अब हम लोग रन करके देखते हैं। मैंने एप्लीकेशन रन करी, ठीक है, एप्लीकेशन रन हो रही है। ये देखो क्रिएट टेबल, हमारी एम्प्लॉय टेबल क्रिएट हो गई, राइट, हमारी एम्प्लॉय टेबल क्रिएट हुई है। तो हम डीबी में देखते हैं और हम चेक करते हैं कि जॉब रिपोजिटरीज वाली टेबल क्रिएट हुई कि नहीं हुई है, ठीक है। तो मैंने क्या किया, मैंने रिफ्रेश किया, तो यहाँ पर मेरी सिर्फ एम्प्लॉय टेबल क्रिएट हुई है, जॉब रिपोजिटरीज की कोई भी टेबल क्रिएट नहीं हुई है और कोई एरर भी नहीं आया, ठीक है। देखते हैं क्या होता है। हम एंड पॉइंट ट्रिगर करते हैं, ठीक है। जैसे मैंने एंड पॉइंट ट्रिगर किया, ओ माई गॉड, ये तो एरर आ गया।
हम चेक करते हैं एरर क्या आया। ये एरर बोल रहे हैं relation batch job instance does not exist. हाँ, और हमको डीबी में भी दिख रहा है कि भैया कोई बैच वाली जो भी रिपो, जॉब रिपोजिटरी वाली टेबल्स हैं वो नहीं दिख रही हैं। तो ये भी वही बोल रहा है कि भैया ये वाली टेबल तुम्हारी मिसिंग है, बट यार हमने तो प्रॉपर्टीज़ भी सेट कर दी है ऑलवेज करके, तो इसने टेबल क्यों नहीं बनाया? ओ माई गॉड। तो ये ओ माई गॉड बोलने वाली बात नहीं है, इसका सॉल्यूशन मेरे पास है। तो बेसिकली क्या हुआ है मैं आपको समझाता हूँ। जो लोग माई माई एस क्यू एल यूज़ कर रहे होंगे या फिर कोई और डी बी यूज़ कर रहे होंगे, राइट, तो बहुत चांसेस हैं कि उनको ये एरर ना आए। मैं पोस्टग्रेस यूज़ कर रहा हूँ तो पोस्टग्रेस में ये एरर है, ठीक है। तो ये मैंने फेस करी है, इसको मैंने इसका मैंने फिक्स भी निकाला है, ठीक है। बट लेट्स से अगर आप माई एस क्यू एल यूज़ कर रहे हो तो मे बी आपका इससे काम बन गया होगा इस प्रॉपर्टी से, और आपका शायद टेबल भी क्रिएट हो गई होंगी और आपकी बैच भी जब रन हो गई होगी, ठीक है। बट जो पोस्टग्रेस यूज़ कर रहे हैं, राइट, अब उनके लिए क्या फिक्स है? तो बेसिकली एरर क्यों आया है पता है आपको? ये एरर क्यों आया है कि ये इसको नहीं मिल रहा करके, ये टेबल इसको नहीं मिल रहा, ठीक है। ये टेबल, सॉरी, ये टेबल इसने नहीं बनाया, क्यों नहीं मिला, क्यों, क्यों नहीं बनाया? क्योंकि इसको टेबल की जो, देखो हम लोग क्या यूज़ कर रहे हैं, Spring batch, right. Job repository की टेबल कौन मेंटेन करेगा? Spring Batch मेंटेन करेगा, ठीक है। तो अब हमको थोड़ा सा डीप डाइव करना पड़ेगा, हमको देखना पड़ेगा यार यहाँ तो सब कुछ सही है, कोड भी पूरा सही है, तो ये क्यों नहीं बना रहा है, इसको क्यों ये टेबल नहीं मिली और क्यों इसने ऑटोमेटिकली नहीं बनाई, ठीक है। इसने टेबल ऑटोमेटिकली इसलिए नहीं बनाई क्योंकि उसको टेबल की जो एसक्यूएल स्क्रिप्ट थी, टेबल बनाने की एसक्यूएल स्क्रिप्ट, वो नहीं मिली, ठीक है। बेसिकली क्लास पाथ में उसको वो टेबल नहीं मिली, स्क्रिप्ट नहीं मिली। तो हम जाते हैं क्लास पाथ में, हम यहाँ ढूंढते हैं अब क्या, अपना Spring Batch का डिपेंडेंसी। तो मैं गया नीचे Spring Batch कोर, ठीक है। इसके अंदर हम जाते हैं तो अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पर देखो सारी की सारी, सारे के सारे डेटाबेस की यहाँ पर प्रॉपर्टीज़ फाइल सेट है। तो यहाँ पर हमारे डेटाबेस की प्रॉपर्टीज़ फाइल भी सेट है, ठीक है। और अगर आप यहाँ देखोगे schema, schema for Postgres SQL, तो दो स्कीमा है, ड्रॉप टेबल वाला स्कीमा है और क्रिएट टेबल वाला स्कीमा है, ठीक है। इसका क्लास पाथ इसने यहाँ दे रखा है, तो हम क्या करेंगे, इस क्लास पाथ में जाके देखते हैं एक बार। हम लोग क्या गए, इसके अंदर गए और यहाँ अगर आप देखोगे तो देखो ये पोस्टग्रेस का क्रिएशन वाला टेबल है, ठीक है। तो इसको क्या नहीं मिला, इसको बैच जॉब इंस्टेंस ये वाली टेबल नहीं मिली, इसकी वजह से वो फटा। इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा जो कंपाइलर है, है ना, वो पोस्टग्रेस, अ, ये एसक्यूएल वाली स्क्रिप्ट को रीड नहीं कर पा रहा है। तो इसका वर्क अराउंड क्या होगा, हमको मैनुअली देना पड़ेगा उसको स्क्रिप्ट, ठीक है। मतलब क्या है, हमको एक्सटर्नली उसको स्क्रिप्ट पास करानी पड़ेगी। तो मैंने क्या किया है, मैं फटाफट से वो करता हूँ, स्क्रिप्ट पास कराता हूँ, फिर आपको समझाता हूँ, ठीक है। ठीक है, तो मैंने क्या करा, मैंने यहाँ पर वो दोनों क्लास पाथ मेंशन किया, ठीक है, फॉर ड्रॉप क्वेरी और फॉर क्रिएट क्वेरी, ठीक है। मैंने क्या कर दिया, दोनों क्लास पाथ यहाँ मेंशन कर दिए। तो मुझे बेसिकली उसको ज़्यादा ज़बरदस्ती उंगली करके बताना पड़ रहा है कि भैया तू खुद तो रीड नहीं कर पा रहा, तो ले भाई मैंने तेरे को पाथ दे दिया, तू यहाँ से इन दोनों एसक्यूएल स्कीमास को रीड कर और वहाँ टेबल क्रिएट कर, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर ये ऐड तो कर दिया, अब मुझे उसको कॉल भी तो करना पड़ेगा, उंगली भी तो करनी पड़ेगी। तो बेसिकली हमको डेटा सोर्स इनिशियलाइज भी करना पड़ेगा। तो मैंने उसके लिए डेटा सोर्स इनिशियलाइजर बना रखा है। यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, बेसिकली दोनों स्क्रिप्ट्स पास करवा रहे हैं, राइट। ये देखो ड्रॉप की स्क्रिप्ट पहले पास करवाएंगे, ठीक है, और उसके बाद क्रिएट की स्क्रिप्ट पास कराएंगे, ठीक है। ये पास कराने के बाद हम लोगों ने क्या कर दिया, यहाँ पर क्या कर दिया, डेटा सोर्स को इनिशियलाइज मतलब सेट कर दिया डेटा सोर्स को, ठीक है। और यहाँ पर बेसिकली हम लोग क्या कर रहे हैं, पॉपुलेटर, ये जो हमारा पॉपुलेटर था जहाँ पे हमने स्क्रिप्ट कॉल करी है, इसको सेट कर दिया इनिशियलाइजर में, और फिर उसके बाद ऊपर जाके यहाँ पे data data source initializer call करके डेटा सोर्स पास करवा दिया, ठीक है। और ये हमारा जो मेथड था, ये मेथड हमारा क्या हो रहा था, आफ्टर प्रॉपर्टी सेट करके हम लोगों ने पहले ही कंटेनर में लोड कर दिया था। तो क्या हो जाएगा, ये सारी प्रॉपर्टीज़ रन हो जाएंगी, डीबी बन जाएगा कनेक्शन और हमारा टेबल्स क्रिएट हो जाएंगे। तो ये वर्क अराउंड है पोस्टग्रेस वालों के लिए, यूजर, यूजर्स के लिए, ठीक है। तो अब मैं अगर दोबारा से इस प्रोग्राम को रन करूं, ठीक है, क्या मेरे को ये एरर आनी चाहिए और क्या हमारी टेबल बन जानी चाहिए, देखते हैं, ठीक है। प्रोग्राम रन करने लग गया, हमारी एम्प्लॉय टेबल ऑलरेडी बन, बनी, बनी हुई थी, इसकी वजह से अब दोबारा नहीं बनी है, बट हम चेक करते हैं डीबी की हमारी बाकी जॉब रिपोजिटरी वाली टेबल बनी कि नहीं बनी है, ठीक है। मैंने किया रिफ्रेश और गाइस ये देखो अब क्या हो गया, हमारे पास इतनी सारी टेबल्स बन के आ गई, आई थिंक ये छः सात टेबल्स हैं जो कि हमारा क्या करती है, जॉब रिपोजिटरीज की टेबल्स को मेंटेन करती है। मतलब देखो मैंने आपको बताया था ना बैच का सारा डिटेल रहेगा, जो हमारी जॉब एग्जीक्यूशन वाली टेबल है, तो इसमें आपको दिखेगा कि जॉब एग्जीक्यूशन आईडी क्या है, क्या उसकी इंस्टेंस आईडी है, कब वो क्रिएट हुआ, कब स्टार्ट हुआ, कब एंड हुआ, क्या उसका स्टेटस है, फेल की पास कंप्लीट, क्या फिर अगर एग्जिट हुआ है तो क्या उसका एग्जिट कोड है, है ना, एग्जिट मैसेज है क्या, उसने अगर एक्सेप्शन थ्रो किया है तो उसका एग्जिट मैसेज क्या है। तो यहाँ पर जॉब से रिलेटेड जितना डेटा है वो रहेगा, ठीक है। और यहाँ पर जॉब एग्जीक्यूशन पैरामीटर्स, जो हम लोग पैरामीटर्स पास करा रहे थे, हमारे केस में क्या हम लोग टाइम पास करवा रहे हैं ना, करंट टाइम, ठीक है। सेम यहाँ पर क्या रहेगा हमारा जॉब इंस्टेंस, कौन कौन से इंस्टेंस रन हो रहे हैं हमारे, रन हुए करके बैच के, ठीक है। और सेम यहाँ पर क्या होंगी, स्टेप्स की डिटेल होंगी। स्टेप का हमने स्टेप्स और जॉब में तो पास कराया था ना जॉब रेपोजिटरी। अगर आप देखो इधर तो हम लोग क्या कर रहे थे, जॉब वाले बीन में जॉब रेपोजिटरी पास करा रहे थे और स्टेप वाले बीन में जॉब रेपोजिटरी पास करवा रहे थे, सी। तो क्या हुआ यहाँ पर, इसलिए पास करा रहे थे ताकि वो जॉब और स्टेप का डेटा कलेक्ट करके रख सके, ठीक है, ठीक है। और एम्प्लॉय टेबल हमारी खाली है। अब हम क्या करते हैं, अपना एंड पॉइंट ट्रिगर करते हैं। तो अब मैंने जैसे ही एंड पॉइंट ट्रिगर किया हमको कोई एरर नहीं आएगा और हमारा यहाँ देखोगे लॉग्स में देखो मस्त करके डेटा प्रोसेस हुआ, रीड हुआ, प्रोसेस हुआ और राइट हो गया, ठीक है। और इसको टाइम कितना लगा, चार सेकेंड लगा। बहुत टाइम लग गया क्योंकि हम लोगों ने अभी पैरेलल प्रोसेसिंग यूज़ नहीं करी है। हमने जस्ट क्या कर रखा है, डेटा को, बैच को एज इट इज़ प्रोसेस कर दिया है, ठीक है। और अगर हम डीबी चेक करें अभी, तो अगर मैं डीबी को रिफ्रेश करूँ सी मेरे पास क्या सारा डेटा आ गया है, ठीक है। बट अगर आप नोटिस करोगे तो हमारे पास कितनी फील्ड्स आई हैं, 559 फील्ड्स आई हैं। ये क्यों आई हैं, पूरी 1000 क्यों नहीं आई है? क्योंकि भैया हम लोगों ने फिल्टर लगाया था ना बीच में प्रोसेसर में कि जिसकी सैलरी पचास हज़ार से ज़्यादा होगी सिर्फ वही तो आएंगे। तो उसमें से 559 बंदे ऐसे हैं जिनकी सैलरी 50 से ज़्यादा है, ठीक हो गया। तो यहाँ पर हम लोगों का टेबल में पॉपुलेट हो गया। अब हम देखते हैं ये बैच वाली टेबल्स, ठीक है। इसको मैं अगर रिफ्रेश करूँगा तो देखो यहाँ पर क्या डेटा आया। यहाँ पर आया भैया कि देखो जो हमारे जॉब इंस्टेंस आईडी है वो तो है 1, इतने बजे शुरू हुआ, इतने बजे क्रिएट हुआ, इतने बजे एंड हुआ, स्टेटस क्या है, कंप्लीटेड, ठीक है, क्योंकि विदाउट फेलियर चला, एग्जिट मैसेज कुछ भी नहीं है, ठीक है। सिमिलर अगर मैं स्टेप्स का देखना चाहूँ, स्टेप्स को मैं अगर रिफ्रेश करूँ, सी स्टेप्स हमारा ये हुआ, स्टेप का नाम ये था, ठीक है, उसका टाइम वगैरह स्टेटस वगैरह सब, कितने उसने कमिट किए, कितने उसने रीड किए, कितने, देखो थाउजेंड लाइन्स थे, थाउजेंड उसने रीड किए, ठीक है। कमिट उसने 101 किए, क्यों ये कोई बता सकता है उसने 559 कमिट क्यों नहीं की? क्योंकि एंट्री तो 559 थी भाई, क्योंकि उसमें क्या था, 10-10 के चंक्स में हमने डेटा डिवाइड कर रखा है ना, और 10 का चंक हम लोग क्या कर रहे थे, सेव ऑल कर रहे थे, एक ही बारे में कमिट कर रहे थे, इसकी वजह से कमिट काउंट क्या है 101, फिल्टर काउंट क्या है 441 डेटा उसने फिल्टर आउट किया, ठीक है, और राइट काउंट क्या है 559, जितना उसने डेटाबेस में राइट किया। ठीक हो गया जी, ठीक हो गया, कंप्लीट स्टेटस कंप्लीटेड आ गया, ठीक है, सब कुछ बढ़िया चल गया, हमारा बैच प्रोसेस हो गया बढ़िया करके, ठीक है। तो ये था हमारा एक बेसिक एग्जाम्पल जिसमें हम लोगों ने देखा Batch Processing कैसे हम लोग इंप्लीमेंट कर सकते हैं अपने कोड में, और जो जो एरर्स हमको आई हम लोगों ने उसको रिजॉल्व किया, उसको फिक्स किया और हमारा काम बन गया, ठीक है। अब हम अगली वीडियो में देखेंगे कैसे हम पैरेलली प्रोसेस करेंगे ये 10 चंक्स को। अभी तो फिलहाल क्या हुआ, अगर आप लॉग्स देखोगे ना, ये देखो क्या हो रहा है, 10-10 के चंक्स में चल रहा है। थ्रेड कौन सा थ्रेड इसको रन कर रहा है चंक को, अभी देखो हर जगह सेम थ्रेड ही रन कर रहा है, देखो 80 80 वाला थ्रेड ही रन कर रहा है, ठीक है, और 10-10 के बैच में कर रहा है। अब आप बोलोगे यार ये तो दस, 10 नंबर है ही नहीं, क्योंकि मेरे भाई वो फिल्टर आउट कर दिए हैं जो उसकी सैलरी 50,000 से बड़ी थी, ठीक है, और जिन जिन को उसने राइट किया उन उनको यहाँ पे उसने लॉग्स में प्रिंट कर रखा है कि उसने भैया इतनी इंसर्ट स्टेटमेंट्स चला दी हैं, ठीक हो गया जी, ठीक हो गया। तो उसने क्या किया, 10-10 के चंक्स में डेटा रीड किया। अब नेक्स्ट वीडियो हम देखेंगे 10 के 10 चंक्स कैसे पैरेलली प्रोसेस करेंगे, ठीक है। तो पैरेलली प्रोसेस में आपको मैंने बताया था क्या यूज़ होने वाला है, टास्क एग्जीक्यूटर। तो अगली वीडियो में हम टास्क एग्जीक्यूटर समझेंगे, ठीक है। So thank you guys, keep watching, stay tuned, thank you, take care, bye bye, tata.